Hello, मैं हूं Awal. जब मैं स्कूल में था तो मेरा हाउस कैप्टन, हाउस मतलब जो स्कूल में अलग अलग ग्रुप्स होते हैं, तो मेरे हाउस का जो कैप्टन था वो ऐसे चलता था। फिर मैंने जब जॉब ज्वाइन की तो मेरा मैनेजर भी कुछ इसी तरह से चलता था। और आजकल तो बॉलीवुड का एक सुपरस्टार भी ऐसे ही चलता है। क्या लगता है आपको उनको चलने में कुछ प्रॉब्लम है? नहीं ना, ये उनके कॉन्फिडेंस और गुरूर के साथ चलने का तरीका है और इसी तरीके को english में कहते हैं swagger. और इसी वर्ड से बना है मॉडर्न english वर्ड, एक स्लैंग वर्ड swag. Swag का मतलब है स्टाइल जिसमें आपका गुरूर झलकता है, आपका अभिमान दिखाई देता है, आपकी प्राइड दिखती है। ये गुरूर आपको आपकी पोजीशन का भी हो सकता है, जैसे कि मेरे हाउस कैप्टन को था, आपकी शोहरत का भी हो सकता है, आपके सिक्स पैक एब्स वाली बॉडी का भी हो सकता है, आपकी ब्यूटीफुल लुक्स का भी हो सकता है, और आपके घर पे पैसे का पेड़ लगे होने के कारण भी हो सकता है। लोग कहते हैं कि खुद के बारे में प्राउड होना गलत नहीं है, जब तक कि आप किसी दूसरे को नीचा नहीं दिखा रहे। सो swag बुरा नहीं है। आप अपना swag यानी कि अपना एटीट्यूड वाला स्टाइल दिखा सकते हो अपने चलने के तरीके से, जैसे कि मिस्टर। और इसी तरह से आप अपना swag दिखा सकते हो अपनी जुल्फों को झटकने के तरीके से, या अपने पहरावे से, अपनी मॉडिफाइड बाइक या अपनी महंगी कार से, या किसी भी तरीके से। सो अगली बार अगर आप लेदर जैकेट पहन के और ऊपर मोटी सी चेन पहन के पार्टी में जाते हो और आपके दोस्त आपसे पूछते हैं कि भाई ये क्या है, तो आप कहना ये मेरा swag है, it's my swag. इसी तरह से आप किसी ठाट बाट वाले लड़के या लड़की के लिए भी कह सकते हो कि उसका तो अलग ही स्टाइल है, he has got swag. वैसे अब तो मेरी भी बहुत सारी वीडियोस आ चुकी हैं, मुझे भी ऐसे ही चलना चाहिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग english लेसन्स के साथ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.